Hello students, welcome in Hindi class. Today our topic is chapter 18 गुणकारी सब्जियां। तो बच्चों, इस चैप्टर में बच्चों की बातों के द्वारा सब्जियों के गुणों के बारे में बताया गया है, जिसमें पात्र के रूप में कौन-कौन है? मीनू है, नेहा है, सोनाली है, सुखबीर है और असलम है। और ये सभी कहाँ हैं? स्कूल पर। स्कूल की आधी छुट्टी का समय। स्कूल की आधी छुट्टी का समय मीन्स लंच का टाइम। तो मीनू उसी टाइम बोलती है, चलो नेहा खाना खा लें। मीनू ने क्या कहा? चलो नेहा खाना खा लें। तभी नेहा कहती है, मुझे भूख नहीं लग रही है। फिर मीनू कहती है हैरानी से, पर क्यों, क्या हुआ तुम्हें? नेहा ने कहा, माँ ने आज मुझे लौकी की सब्जी दी है, आज मैं खाना नहीं खाऊंगी। जैसे कि किसी दिन आपके भी फ्रेंड नाश्ता नहीं करते हैं रिसेस में, तो आप लोग भी पूछते हो कि क्यों, क्या हुआ, आज आप नाश्ता क्यों नहीं कर रही हो? तो आपकी फ्रेंड कहती है कि आज मुझे भूख नहीं है, आज मुझे नाश्ता नहीं करना है, आज मुझे ब्रेकफास्ट नहीं करना है। तो आप लोग भी पूछते हैं कि क्यों, क्यों नहीं करना है? तो आपकी फ्रेंड कहती है कि आज मेरा मन नहीं है। तो जब वो आज मेरा मन नहीं है ऐसा बोलती है तो इसका मतलब है कि उसको वो नाश्ता पसंद नहीं है, वो खाना नहीं चाहती है, इसलिए वो कहती है कि मुझे आज भूख नहीं है। तो उसी तरह से नेहा ने भी कहा, माँ ने आज मुझे लौकी की सब्जी दी है, आज मैं खाना नहीं खाऊंगी। तभी सुखबीर बोलता है, कौन बोला? सुखबीर। पर नेहा, मेरी माँ कहती है कि खाने से हमें ताकत मिलती है, यदि हम खाना नहीं खाएंगे तो कमज़ोर पड़ जाएंगे। कितनी अच्छी बात कही सुखबीर ने यहाँ पर। क्या कहा सुखबीर ने? पर नेहा, मेरी माँ कहती है कि खाने से हमें ताकत मिलती है। खाने से हमें क्या मिलती है? खाने से हमें ताकत मिलती है। यदि हम खाना नहीं खाएंगे तो कमज़ोर पड़ जाएंगे। बिल्कुल सही बात कहा सुखबीर की माँ ने, क्योंकि खाना खाने से ही हमें एनर्जी मिलती है, ताकत मिलती है। अगर हम खाना नहीं खाएंगे सही टाइम पर तो हम कमज़ोर पड़ जाएंगे, बीमार पड़ जाएंगे। तभी मीनू, मीनू ने कहा, किसने कहा? मीनू ने। हाँ नेहा, देखो मेरी माँ ने आज पालक की सब्जी भेजी है। माँ कहती है हमें सब माँ कहती है हमें सभी सब्जियाँ खानी चाहिए, ये हमें बीमारियों से दूर रखती है। मीनू ने भी बहुत अच्छी बात कही। क्या कहा मीनू ने? देखो मेरी माँ ने आज पालक की सब्जी भेजी है। किसकी सब्जी? पालक की। माँ कहती है हमें सभी सब्जियाँ खानी चाहिए, ये हमें बीमारियों से दूर रखती है। माँ ने क्या कहा कि ये हमें बीमारियों से दूर रखती है, तो हमें सभी सब्जियाँ खानी चाहिए। सब्जियाँ हमें किससे दूर रखती है? बीमारियों से, क्योंकि सब्जियों में विटामिन होती है, प्रोटीन्स होते हैं, इसलिए हमें सब्जियाँ खानी चाहिए। तभी सोनाली कहती है, मैं शलगम की सब्जी लाई हूँ। फिर सुखबीर कहता है, मैं फूल गोभी की सब्जी लाया हूँ। तभी असलम भी कहता है, मैं तो सभी सब्जियों को मिलाकर बनाई हुई सब्जी लाया हूँ, मुझे यह पसंद नहीं है, फिर भी मैं इसे खा लेता हूँ। तुम भी लौकी की सब्जी खाकर तो देखो। असलम है वो क्या कहता है, मैं तो सभी सब्जियों को मिलाकर बनाई हुई सब्जी लाया हूँ, मतलब मिक्स सब्जी। कौन सी सब्जी कहते हैं उसे? मिक्स सब्जी कहते हैं। और वो सब्जी असलम को पसंद नहीं है, तो असलम कहता है ये ये सब्जी मुझे पसंद नहीं है, फिर भी मैं इसे खा लेता हूँ। नेहा तुम भी लौकी की सब्जी खाकर तो देखो। तभी मीनू कहती है, हाँ हाँ चलो खाना खाएं। फिर सभी एक साथ बैठकर खाना खाते हैं। नेहा तभी खाना खाते समय नेहा कहती है, मुझे तो सब्जियां खाना बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे तो बर्गर चाउमीन खाने में ही मज़ा आता है। नेहा क्या कहती है, मुझे तो सब्जियां खाना बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे तो बर्गर और चाउमीन खाने में मज़ा आता है। फिर सोनाली कहती है, मुझे तो चाट पकौड़ी खाना अच्छा लगता है। सभी बच्चे फिर एक साथ कहते हैं, यह सब खाना तो हमें भी पसंद है, यह सब खाना तो हमें भी पसंद है। बर्गर, चाउमीन, चाट पकौड़े, समोसे, ये सभी चीज़ें हमें भी पसंद है। तभी सुखबीर कहता है, पर सब्जियां हमें रोज़ खानी चाहिए। सुखबीर क्या कहता है? सब्जियां हमें रोज़ खानी चाहिए और ये सब चीज़ें कभी-कभी खानी चाहिए। ये हमें सिर्फ स्वाद देती है। चाउमीन, बर्गर, चाट पकोड़े, समोसे, ये सिर्फ हमें क्या देती है? स्वाद देती है, ताकत नहीं देती है। बिल्कुल सही बात कही सुखबीर ने कि चाउमीन, बर्गर, चाट पकोड़े ये सब हमें सिर्फ स्वाद दे सकती है, ताकत नहीं दे सकती, एनर्जी नहीं दे सकती। तभी सोनाली कहती है कि मेरी माँ कहती है कि घर में बना भोजन साफ भी होता है और ताकतवर भी होता है। सोनाली ने भी बिल्कुल सही बात कही। घर में बना भोजन साफ होता है और ताकतवर होता है। और बाहर का भोजन कैसा होता है? साफ भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन घर का बना भोजन साफ होता है। घर में हर सामान सही ढंग से ढका हुआ होता है, प्रॉपरली कवर होता है हर सामान। और बाहर की चीज़ें आप देखो तो हमेशा खुली हुई रहती है। इसलिए सोनाली ने बिल्कुल सही बात कही कि घर में बना भोजन साफ भी होता है और ताकतवर भी होता है। तभी नेहा ने कहा, हाँ सोनाली, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। देखो बच्चों ने कितनी अच्छी अच्छी बातें कही यहाँ पर। तभी सभी बच्चे एक साथ बोलते हैं, सब्जियां हमें बीमारियों से दूर रखती है। क्या कहा सभी बच्चों ने? सब्जियां हमें बीमारियों से दूर रखती है। अब से हम रोज सब्जी खाएंगे। चलो अब हम खेलते हैं। क्या कहा सभी बच्चों ने? सब्जियां हमें बीमारियों से दूर रखती है, अब से हम रोज सब्जी खाएंगे। चलो अब हम खेलते हैं। तो इसका मतलब है कि सभी बच्चों ने सब्जियों के गुणकारी के बारे में समझ गए, इसलिए सभी ने कहा कि अब हम रोज सब्जी खाएंगे, घर का खाना खाएंगे और सही टाइम पर भी खाना खाएंगे। तो ये बात सभी बच्चों को समझ में आ गया। तो बच्चों, शायद आप लोगों को भी समझ में आ गया कि सब्जियां हमें रोज़ खानी चाहिए, सब्जियां खाने से हमें ताकत मिलती है। तो बच्चों, आप लोगों को भी समझ में आ गया कि हरी सब्जियां हमारी सेहत के लिए बहुत लाभकारी हैं और खाना खाने से हमें ताकत मिलती है। यदि हम खाना नहीं खाएंगे तो कमज़ोर पड़ जाएंगे, इसलिए हमें खूब हरी सब्जियां खानी चाहिए क्योंकि हरी सब्जियां हमें बीमारियों से दूर रखती है।
तो इस चैप्टर में पात्र के रूप में कौन कौन है? मीनू है, नेहा है, सोनाली है और सुखबीर और असलम है। तो मीनू ने किससे कहा खाना खाने के लिए? नेहा से। किससे कहा? नेहा से। पर नेहा ने क्या कहा? मुझे आज खाना नहीं खाना है। सुखबीर ने कहा, फिर मीनू ने कहा कि क्यों आज खाना क्यों नहीं खाना है? तभी सुखबीर ने बोला कि खाना हमें खाना चाहिए, खाना खाने से हमें ताकत मिलती है, यदि हम खाना नहीं खाएँगे तो कमज़ोर पड़ जाएँगे। तभी मीनू ने कहा कि देखो मेरी माँ ने पालक की सब्जी भेजी है, हमें सब्जियाँ रोज खानी चाहिए, सब्जियाँ हमें बीमारियों से दूर रखती हैं। तभी सोनाली ने कहा, मैं शलगम की सब्जी लाई हूँ। सुखबीर ने कहा, मैं फूलगोभी की सब्जी लाया हूँ। असलम ने कहा, मैं तो सभी सब्जियों को मिलाकर बनाई हुई सब्जी लाया हूँ। फिर नेहा कहती है कि मुझे सब्जी खाना बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे तो बर्गर चाउमीन खाने में ही मज़ा आता है। तभी सभी बच्चे भी कहते हैं कि हाँ हाँ हमें भी पसंद है चाउमीन, बर्गर, पकौड़ा, समोसे, चाट पकौड़ी, ये सब खाना हमें भी पसंद है, सभी बच्चे भी कहते हैं। सोनाली भी कहती है मुझे तो चाट पकौड़ी पसंद है। तभी सुखबीर बोलता है कि सब्जियां हमें रोज़ खानी चाहिए, ये सभी चीज़ें तो हमें सिर्फ स्वाद देती है लेकिन ताकत नहीं देती हैं।
तभी सोनाली कहती है कि घर का बना भोजन साफ और ताकतवर होता है। फिर नेहा सभी की बातें सुनकर नेहा को समझ में आ गया कि सब्जी हमारे लिए कितने गुणकारी है, हमारे लिए कितना अच्छा है। तो नेहा कहती है कि हाँ सोनाली, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, हमें सब्जियाँ खानी चाहिए, बाहर की चीज़ें तो कभी-कभी ही खाना चाहिए क्योंकि वो हमें स्वाद देती है, ताकत नहीं।
तभी सभी बच्चे कहते हैं सब्जियां हमें बीमारियों से दूर रखती है, अब से हम रोज़ सब्जी खाएंगे। तो बच्चों आज से आप लोग भी सभी सब्जियां, हरी सब्जियां खाना, क्योंकि हरी सब्जियां जो है वो हमें बीमारियों से दूर रखती हैं, हमें ताकतवर बनाती है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा बाहर का खाना नहीं खाना चाहिए, घर का खाना खाना चाहिए क्योंकि घर का खाना साफ और ताकतवर होता है। तो बच्चों आ गया ना समझ में गुणकारी सब्जियां? तो इसका एक्सरसाइज दिया गया है, उसको आप अपने टेक्स्ट बुक पर कंप्लीट कर लेना। Thank you.